जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मैं दिनेश यादव एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अपन आज बात करेंगे राजस्थान पुलिस नई भर्ती 2023 के बारे में। कई साथियों का सवाल था, सर नई वैकेंसी कब तक आएगी और कब तक इसका नोटिफिकेशन जारी होगा और कब तक इसकी एग्जाम हो जाएगी। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं दोस्तों, सबसे पहले जब तक आपका सीईटी का रिजल्ट नहीं आएगा, यानी कि टेन प्लस टू का, तब तक शायद ही आपका नोटिफिकेशन जारी हो, क्योंकि अब की बार आपकी जो एग्जाम करवाएगा वो अधीनस्थ बोर्ड करवाएगा, क्योंकि राजस्थान पुलिस डिपार्टमेंट आपकी एग्जाम नहीं करवाएगा। अधीनस्थ बोर्ड को इसके लिए अभ्यर्थना भेजी जाएगी सबसे पहले, और फिर वो नोटिफिकेशन निकालेगा आपको कितनी वैकेंसी का, जैसे नोटिफिकेशन जाता है उनका, उसी हिसाब से आपकी वैकेंसी आएगी। और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों, क्योंकि अभी तक ग्रेजुएशन लेवल है सीईटी का, उसका भी रिजल्ट अभी नहीं आया है, और तो उसके बाद में आपका टेन प्लस टू का जो सीईटी हुई थी उसका रिजल्ट आएगा, और फिर धीरे-धीरे हर एग्जाम के आपके नोटिफिकेशन जारी होंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा जो मेरे साथी जिनका फाइनल मेरिट में नंबर नहीं आया उनके बारे में बात करूंगा। दोस्तों, आपके पास में यह सुनहरा अवसर है। सबसे पहले तो आपको यह सोचना चाहिए कि जैसे 15 से लेकर 20 लाख तक इसमें अभ्यर्थी बैठते हैं, उनमें आप 5 गुना में आपने अपना स्थान बनाया, बहुत अच्छी बात है। अब आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि मेरा नंबर नहीं आएगा तो अगली भर्ती में भी नहीं आएगा, नहीं आएगा नंबर। नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है। आप अपने प्रयास जारी रखें, अपनी तैयारी को जारी रखिए, आपका नंबर ज़रूर आएगा। अगर आप इतने अभ्यर्थियों में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं फिजिकल के लिए, तो आपका नंबर थोड़े अपने प्रयास और चेंज कीजिए, प्रयास को थोड़ा और बढ़ाइए आप, तो आपका नंबर भी आएगा, ज़रूर आएगा। डिमोटिवेट ना हो, बस तैयारी करते रहे निरंतर। अब मैं आपको बता दूं, कई साथियों का सवाल यह भी है, सर कितने पदों पे वैकेंसी आएगी? दोस्तों देखो, ये तो किसी को भी वैसे कन्फर्म पता नहीं होता, ये सबके अनुमान होते हैं, आइडिया होते हैं। जो पिछली वैकेंसी थी पाँच साढ़े पाँच हज़ार, वो तो आपकी डेफिनेट आएगी। और देखो अब की बार क्या है, चुनावी साल है, तो वैकेंसी अपन मान के चल सकते हैं पाँच से दस हज़ार के बीच में आपकी वैकेंसी आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी। क्योंकि अब की बार क्या है दोस्तों, जैसे आर एस ए की पच्चीस सौ तीन हज़ार की वैकेंसी है, उनके लिए अलग से बात चल रही है, हो सकता है उनकी वैकेंसी अलग आए, लेकिन मेरे हिसाब मुझे लगता नहीं कि अलग आएगी, वो इसी में इंक्लूड होगी। या हो सकता है जैसे उनसे पोस्ट प्रीफरेंस के माध्यम से उनकी प्रीफरेंस भरवा ले चॉइस उनसे, तो ऐसे हो सकता है। लेकिन अलग-अलग वैकेंसी में डिपार्टमेंट का भी बहुत खर्चा आएगा, टाइम भी बहुत लगेगा, ऐसा मुझे लगता नहीं दोस्तों अलग से वैकेंसी आएगी। वैकेंसी इसी में शामिल होगी और इकट्ठी वैकेंसी आएगी। पाँच से दस हज़ार के बीच में आपकी वैकेंसी आने की पूरी पूरी संभावना है। तो आप अपनी तैयारी को निरंतर जारी रखें।
और अगर आपने कल या परसों का पेपर पढ़ा हो तो आ, आपने देखा होगा जो RISF है CISF की तर्ज पे, उस पर भी तीन बटालियन खड़ी करने की बात की गई है गहलोत साहब के द्वारा। हो सकता है उनकी जो पोस्टें हैं उस हिसाब से भी आपकी वैकेंसी आई, उनको भी जोड़ के, क्योंकि एक बटालियन में लगभग 600 से लेके 700 साढ़े सात सौ तक वैकेंसी होती है एक बटालियन की। तो अगर अपन जैसे अगर कांस्टेबल कांस्टेबल की मान के चले तो ऐसे मान के चलिए आप दो हज़ार पच्चीस सौ वैकेंसी वो होती है अगर वैकेंसी आती है तो। दूसरी बात है दोस्तों, और ये कभी भी कंफर्म नहीं होता कि वैकेंसी आपकी पाँच हज़ार आएगी छः हज़ार आएगी, क्योंकि कई बार क्या होता है कि एक फिक्स डेट दी जाती है, यानी कि इतनी डेट तक अपने पास में इतनी पोस्टें वैकेंट हो जाएगी, और उन वैकेंसियों को जोड़ के पहले क्योंकि डिपार्टमेंट से मांगी जाती है डिटेल, यानी कि आपको इतनी डेट तक आपके पास में कितनी वैकेंसी खाली हो जाएगी या कितने कर्मचारी रिटायर हो जाएंगे, उस हिसाब से या आगे के समय को सोच करके फिर उस वैकेंसी का नोटिफिकेशन निकाला जाता है। और अभी अधीनस्थ बोर्ड के पास में राजस्थान पुलिस के द्वारा कोई अभी तक नोटिफिकेशन या अभ्यर्थना नहीं भेजी गई है। वो सारा प्रोसेस आपका जब तक सीईटी का रिजल्ट आएगा उसके बाद में ही चालू होगा। और आपको पता है आजकल क्या चल रहा है कि जैसे ही नोटिफिकेशन आता है आपकी एग्जाम तुरंत होती है, और अगर आप वैकेंसी का बिना इंतज़ार किए अपनी तैयारी को निरंतर जारी रखें, क्योंकि यही आपके पास में सबसे अच्छा मौका होता है अपनी तैयारी करने का, क्योंकि बाद में तो फिर फॉर्म भरने में एग्ज़ाम की जैसे जैसे सूचनाएं आती रहती है उनमें अपना टाइम ख़राब होता रहता है। जो सबसे अच्छा टाइम होता है पढ़ाई करने का, जिसमें आप बाजी मार सकते हो, जिसमें आप बोनस रहता है, प्लस पॉइंट रहता है, वो यही टाइम रहता है दोस्तों। अगर आपको तैयारी ही करनी है तो अभी से अपनी तैयारी में जुड़ जाएं, तैयारी करते रहें। वैकेंसी आपकी हंड्रेड परसेंट आएगी वैकेंसी। और यह भी नहीं है अगर आप पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों कभी भी एक वैकेंसी के भरोसे आप ना बैठें, क्योंकि एक एक वैकेंसी दो तीन साल तक आराम से ले जाती है। तो एक वैकेंसी के भरोसे आप कभी नहीं रहे, क्योंकि आपने देखा होगा दिल्ली पुलिस का भी नोटिफिकेशन जल्द आने वाला है, लगभग सात साढ़े सात हज़ार की वैकेंसी आएगी, वो भी अच्छी खासी वैकेंसी है आपके लिए। और उसके साथ ही चंडीगढ़ पुलिस का भी नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने वाला है, क्योंकि चंडीगढ़ पुलिस का नोटिफिकेशन 2015 में आया था, उसके बाद में अभी तक वैकेंसी नहीं आई, क्योंकि चंडीगढ़ पुलिस इंडिया की one of the best police है। उसकी सैलरी भी छत्तीस सौ ग्रेड पे की नौकरी है दोस्तों, सैलरी भी बहुत अच्छी मिलती है कांस्टेबल को भी, लगभग पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये सैलरी मिलती है उसमें भी। तो अगर आप वर्दी को ही समर्पित है और वर्दी की नौकरी पाना चाहते हैं तो दोस्तों एक वैकेंसी के भरोसे कभी नहीं रहे। मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं एक मेरा दोस्त था राकेश, हम दोनों जयपुर तैयारी करते थे। मैं तैयारी करता था दोस्तों स्पेशली दिल्ली पुलिस की, राकेश तैयारी करता था स्पेशली राजस्थान पुलिस की। सुनना आप ध्यान से, उसका सिलेक्शन हुआ दोस्तों 2017 वाली भर्ती में दिल्ली पुलिस में। उस समय मेरे 74 मार्क्स थे, ओबीसी कट ऑफ थी 76 और मेरा उसमें सिलेक्शन नहीं हुआ। जैसे ही उन्नीस वाली भर्ती है राजस्थान पुलिस की, उसमें मेरा सिलेक्शन हो गया। तो दोस्तों अब ये कभी भी फिक्स नहीं होता कि अपन जो चीज़ सोच के रखते हैं वही चीज़ हमें मिले या वो अचीवमेंट अपन प्राप्त करें। लेकिन हाँ, अगर अपनी तैयारी है पैरेलल साथ साथ में दूसरी तैयारी अपनी चल रही है। और देखो दोस्तों इसमें सिलेबस का भी ज़्यादा फर्क नहीं है। दिल्ली पुलिस में आपका क्या आता है, रीजनिंग आती है, मैथ आती है, कंप्यूटर आता है। आपकी जैसे पहले 35 नंबर की रीजनिंग आती थी, अब 25 नंबर की रीजनिंग आती है, 15 नंबर की मैथ आती है, 10 नंबर का कंप्यूटर आता है, 50 नंबर का जीके आता है। और राजस्थान पुलिस में क्या आता है, कंप्यूटर वही आता है, रीजनिंग आती है आपकी, मैथ्स नहीं आती, और राजस्थान जीके आता है। डिफरेंस कहाँ आ रहा है, मेनली मेनली डिफरेंस आ रहा है राजस्थान जीके का। तो दोस्तों राजस्थान जीके इतना कोई डिफिकल्ट भी नहीं है। अगर आप ये मान के चलिए, अगर आपका किसी भी वैकेंसी का सिलेबस 60-70% यानी 80% अगर इक्वल हो तो अपन पैरेलल तैयारी उसकी कर सकते हैं दोस्तों। हो सकता है दिल्ली पुलिस की एग्जाम थोड़ी लेट हो, राजस्थान पुलिस की थोड़ी पहले हो जाए, जैसा भी हो अपन महीने दो तीन महीने में आराम से उसको कवर कर सकते हैं। अलग से दो तीन घंटे उसके लिए भी आप जैसे राजस्थान जीके है उसके लिए निकाल सकते हैं, फिर आप तैयारी कर सकते हैं। और आजकल दोस्तों पैटर्न क्या चल रहा है आप कभी भी देखना, एसएससी जीडी की भी अगर वैकेंसी आई है तो उसके लिए आपको एग्जाम के लिए ज़्यादा समय नहीं मिलता, क्योंकि सब डिपार्टमेंट ने अब क्या कर दिया, बैंकिंग जो पैटर्न आता है आपको उसको फॉलो करना शुरू कर दिया है। जैसे ही नोटिफिकेशन आता है सब चीज़ें पहले से ही उसके साथ में आती है, एग्जाम डेट भी साथ में आती है, सब कुछ साथ में आता है और मुश्किल से दो या तीन महीने का आपको टाइम मिलता है। पहले क्या होता था, जैसे आपको छः महीने का टाइम मिल गया, साल भर का टाइम मिल गया, इतना टाइम आपको एक तैयारी के लिए मिलता था और वैकेंसी आती थी उसके बाद में तैयारी के लगते, तैयारी करने में लगते थे लोग। लेकिन अब ऐसा नहीं है दोस्तों, अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आपको तैयारी को निरंतर जारी रखना ही होगा। और सबसे पहले अपना एक टारगेट सेट कीजिए आप, यानी कि मुझे इस भर्ती में लगना है। अब जैसे आप अगर पुलिस लेवल की तैयारी करते हैं तो फिर आपको इसी का, इसी के ऊपर आपका ध्यान करना चाहिए आपको, भाई मुझे इसी में लगना है। अलग अलग दो नावों की सवारी आपको कभी भी नहीं करनी चाहिए जिसका बिल्कुल पैटर्न अलग हो और फिर आप उसकी तैयारी कर रहे हैं। छः महीने इसमें लग गए, फिर दो महीने उसमें, दो महीने उसमें, किसी में भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा दोस्तों। अगर आपको सफलता प्राप्ति करनी है तो बिल्कुल एक टारगेट सेट कीजिए और उसके इर्द गिर्द ही रहिए आप। दस बीस तीस परसेंट अगर सिलेबस चेंज है तो उसमें कोई खास बात नहीं है, लेकिन रहिए बिल्कुल उसके अंदर आप अपनी रेंज के अंदर, यानी मेरे सिलेबस में ये है और मैं इस चीज़ को कवर कर सकता हूँ आप। और दूसरी चीज़ दोस्तों, अपनी कैपेसिटी, हर आदमी अपनी अपनी जो कैपेसिटी है वो अच्छी तरीके से जानता है। और सबसे पहले अपने सिलेबस को ध्यान में रखते हुए, हाँ मैं इसको कवर कर सकता हूँ और मैं इसको आराम से क्वालिफाई कर लूँगा। ऐसा नहीं है आपने इंग्लिश कभी पढ़ी नहीं, कभी देखा ही नहीं उस चीज़ को, और आप उस चीज़ में जैसे वेरी नहीं करते हो। अगर आपके पास में टाइम है, चार पाँच साल का अगर आप टाइम है तो उसकी आप तैयारी कर सकते हैं, लेकिन आपके पास में टाइम नहीं है, दो तीन भर्ती, तीन चार भर्ती आप देख चुके हैं, तो सबसे पहले अपनी योग्यता को पहचाने, मैं इसमें यहाँ मैं वेरी करता हूँ, और उस एग्जाम की अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करते रहना चाहिए दोस्तों।
और वैकेंसी आपकी ज़रूर पाँच से दस हज़ार के बीच में आपकी वैकेंसी आएगी। तो अपनी तैयारी को करते रहिए। जैसे ही नोटिफिकेशन या और भी खबर आएगी मैं आपको बताऊंगा। और मैं आपको जो तीन बटालियन अब खड़ी होगी नहीं, उसकी न्यूज़ है, आप देख सकते हैं साइड में। अच्छी खासी वैकेंसी होगी, जैसे महाराणा प्रताप बटालियन खड़ी हुई थी उस टाइम पे, उसमें भी अच्छी वैकेंसी आई थी वहाँ पे। तो इसी प्रकार से यहाँ भी आपकी वैकेंसी आएगी। तो बने रहे हमारे साथ में। अगर मेरे द्वारा दी जाई दी गई जानकारी से आप संतुष्ट है, अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और बने रहिए हमारे साथ में। ऐसे ही मैं दिल्ली पुलिस का जो डिटेल है उसके ऊपर मैं जल्दी वीडियो लेके आऊँगा। चंडीगढ़ पुलिस की भी मैं डिटेल आपको बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों ये ऐसी भर्तियां हैं, जैसे दिल्ली पुलिस ले लो चाहे चंडीगढ़ पुलिस हो, उस उन इन भर्तियों में मैंने खुद ने पार्टिसिपेट किया है दो दो तीन तीन बार। चंडीगढ़ पुलिस की तो खैर मैंने एक बार ही दी है, लेकिन बिल्कुल नज़दीक से देखा है दोस्तों मैंने। तो इन भर्तियों को या इन भर्तियों की डिटेल मैं आपको अच्छी तरीके से, इनका पैटर्न क्या है, सब कुछ मैं अच्छी तरीके से समझा सकता हूँ आपको। क्योंकि दोस्तों होता क्या है, राजस्थान पुलिस कभी भी एक पैटर्न को फॉलो नहीं करती है। आप चाहे 2012 का पेपर देखना, 13-14 वाली वैकेंसी का पेपर देखना, 18 वाली का देखना, या 19 वाली का देखना, या 21 वाली का देखना, हर बार आपको पैटर्न अलग मिलेगा। आपको कैसे उस पैटर्न को पकड़ना है मैं सेपरेट वीडियो लेके आऊँगा, और किस प्रकार से आपको उसमें अपना स्थान सुनिश्चित करना है। हर बार आपको पैटर्न अलग मिलता है। और ना राजस्थान पुलिस में कोई सिलेबस फिक्स है, ना टॉपिक वाइज कोई सिलेबस है। आपको बस बता दिया जाता है, आपको रीजनिंग आएगी, कंप्यूटर आएगा और जीके आएगा। अब उसमें क्या क्या आएगा ये कोई फिक्स नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ में। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।